एटीम बदल कर पैसा निकालने वाले युवक को चंदरपुर पुलिस ने किया गिरफतार चंदरपुर ठाना की घटना जहां प्रार्थी द्वारा ठाना पहुंच कर रिपोर्ट दर्ज कराई गई कि 28 जून को अग्यात आरोपी द्वारा एटीम से पैसा निकाल लिया गया है वहीं एटीम काड को लेकर दूसरे एटीम से 40,000 रकम निकाल लिया है जिस पर पुलिस द्वारा ठगी के धारा 420 एवं 389 चोरी के धारा IPS वच्यासक CITX के तहक मामला कर विवेशना में लिया गया पुलिस द्वारा कई जगों की CCTV फुटेज खंगाला गया तो सुरेश चोहान को CCTV फुटेज में देखा गया जब पुलिस द्वारा सुरेश चोहान को पुष्टाश की तो उन्होंने बताया एटियम से पैसा निकालने की बात कुबूल की साथ ही ठगी की रकम को भी गरामत किया गया वहीं चंदरपुर पुलिस ने गिरफ्टार कर आरोपी सुरेश चोहान साकिन बोर्सी निवासी थाना चंदरपुर को निया एक रिमान पर भेजा गया है संदिक अरोपी नजर आया जिसकी पता चाजी ही तो मुबीर लगाए गया जैसे इसका पता चला उसे तुरंट उस अभी रक्षा में लिए पूस्ताच किया गया पूस्ताच के तुरंट उसने अपना गुना कभूल किया तो उसके पास साही रकम बरामत की गयी मामले में 420 379 IPC किजा रख ता 66C ATX जोड़ा गया है